हाय स्टूडेंट गुड मॉर्निंग तो रेडी हो आप अपनी booklet कंप्लीट करने के लिए? ओके तो आज का टॉपिक है हमारा कैसे श्रेय तक लिखें और तीन वर्णों के शब्द व चार वर्णों के शब्द। तो कै से श्रेय यानी कै कबूतर, आपने इसको अब कै कबूतर नहीं बोलना, आपने ओनली बोलना है कै। ख को ख खरगोश नहीं बोलना, क्या बोलोगे? ख। फिर ग ग ण च छ ज ज य ट ठ ड ड अ त थ द ध न प फ ब भ म य र ल व श स ह अक्ष त्रय अज्ञ एंड श्रय। ये मैंने बेटा आपको इसलिए बोलना है कि आप इसको कै कबूतर या ख खरगोश क्यों नहीं बोलोगे? वो इसलिए कि अगर आप इसको कै कबूतर ही बोलते रहोगे या ख खरगोश या ग गमला ही बोलते रहोगे तो आपको आगे यहाँ जो आप वर्णों को जोड़ के शब्द लिखते हैं या पढ़ते हैं उसमें आपको प्रॉब्लम आएगी। अब मान लिया यहाँ पे है ध र में, अगर आप इसको ध धनुष र रथ और मैं मछली बोलेंगे तो आप इसको कैसे ऐड करेंगे, कैसे जोड़ेंगे? तो इसलिए आपको ये क्या बोलना है, ध र में धर्म। नेक्स्ट है प व न पवन, क प ट कपट, र प ट रपट, ब ट न बटन। और इसको आपने आगे दो दो बार राइट करना है, जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे है एक अच्छी सी पेंसिल सुंदर सी, और उसमें आपने उसमें कलर करने हैं। आपकी booklet में जो पेंसिल है उसमें कलर नहीं है और इसमें हमने कलर किए हैं और आपने भी इसको ऐसे ही कलर करना है। तो नेक्स्ट हमारे पास फिर वही कैसे श्रेय तक, ताकि आपकी रिवीजन अच्छे से हो जाए, आपको अच्छे से लर्न हो जाए और उनकी पहचान आ जाए। तो ये भी आपने वैसे ही लर्न करने हैं, क ख ग घ ड़, यानी क से लेके श्रेय तक आपने इसको फिर लर्न करना है। और फिर यहाँ शुरू कर देने हैं चार वर्णों के शब्द। जैसे पहले हमने दो के किए थे और अभी हमने यहाँ तीन, और अब कितने के करने, चार वर्णों के शब्द। तो क्या है चार वर्णों के शब्द? ए द र क, अद रख, प न घ ट पन घट, द र प न दर्पण, श ल ग म शलगम, द श र थ दशरथ। और यहाँ पे आपने दो दो बार इसको भी ऐसे ही राइट करना है और लर्न भी करना है। तो नेक्स्ट पेज निकालिए। नेक्स्ट पेज में है बाद वाले वर्ण लिखें। आपको बार बार यही दिया जाता है। आप यही सोचेंगे कि हमने क्या है एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार, चार बार हमने राइट किया, तो वो इसलिए कि आपको अच्छे से लर्न हो जाए, आपको पहचान आ जाए इसकी। तो अब आपने कितना लर्न किया है वो आपका टेस्ट यहाँ पे है। आपने यहाँ पे बाद वाले वर्ण लिखने हैं। यहाँ पे पै पतंग है और पै पतंग के बाद क्या आता है वो आपने लिखना है फ। फिर आगे यहाँ पे यह है तो आप क्या लिखोगे? र, ख, ग, है, श, ठ, ड, झ, य, श, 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 स, ग, घ, च, श, ध, न एंड ढ, अण। तो ये थे बाद वाले वर्ण। अब यहाँ पे है हमारे पास बीच वाले वर्ण त, थ, द, यानी त और द के बीच में क्या आया? थ। फिर यहाँ पे जय और य, तो बीच में क्या आ गया? झ। व, श, बीच में क्या आएगा? शलगम वाला श। थ, ध और बीच में आ गया दवात वाला द. ठ, ढ और बीच में ड डमरू वाला। क, ख, ग है अक्षर त्रय। और यहाँ पे है एक लोटस यानी कमल का फूल और आपने इसमें कलर करने हैं, आपने इसको सुंदर बनाना है। तो नेक्स्ट पेज हमारा स्वर हो गए, व्यंजन भी हो गए, दो अक्षर का जोड़ हुआ, तीन का हुआ और चार का भी हो गया। तो अब हमें क्या करना है, आ की मात्रा लगाकर शब्द बनानी है। ये है हमारा आ और इसकी मात्रा जो होती है ऐसे एक डंडा होती है और ये मात्रा हमें लगाकर शब्द राइट करने हैं। लगी हुई भी है, आपने इसको बोलना है। जो कि हमारा आ है तो जिस भी वर्ण को आ की मात्रा लगेगी वो आ ही हो जाएगा। जैसे है, आ, थ, हाथ, तो इसको आपने तीन बार आगे राइट करना है। फिर है क, आ, न, कान, इसको भी ऐसे तीन बार राइट करना है। फिर नीचे है न आ के नाक, ब आ ल बाल, ग आ ल गाल, स आ ग साग, ल आ ल लाल, आ मैं आम, मैं आथे आ माथा, र आ ध आ राधा, ब आ ज आ बाजा, मैं आ त आ माता, त आ ज आ ताजा एंड र आ ज आ राजा। तो ये तो थे प्यारे बच्चों आ की मात्रा लगाकर जो शब्द आपने लर्न करने हैं और राइट भी करने हैं और आ की मात्रा की आपको पहचान हो गई है। जैसे कि जो भी वर्ण को हम आ की मात्रा लगाते हैं तो वो आ की तरह हो जाता है। तो इसको आपने सेम आगे तीन तीन बार राइट करने हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक लेकर आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपनी सेहत का ध्यान रहे, घर में रहें, सुरक्षित रहें।